बहुत बहुत पुरानी बात है एक ब्राह्मन छोटे से गाउं में रहता था उसके पास वो सब कुछ था जो उसे चाहिए था उसकी सुन्दर पत्नी थी होश्यार बच्चे थे उसके पास उपजाओ जमीन थी जिसमें वो जो चाहे वो फसल लगा सकता था लेकिन वो ब्राह्मन बहुत आलसी था और कभी काम नहीं करता था उसकी पत्नी ने बहुत कोशिश की कि वो अपना काम खुद करे सुबह हो गई उपचाओ क्या खेत पर नहीं जाना है लेकिन ब्राह्मन उसकी बातों को हमेशा अंसूनी कर देता था मैं? तुम पागल हो गई हो क्या? मैं कभी काम नहीं करूंगा उसकी पत्नी बहुत परिशान रहती थी लेकिन इस बारे में वो कुछ नहीं कर पाती थी एक दिन एक साधू ब्राह्मन के घर आया ब्राह्मन ने बहुत ही प्रेम और आधर से उनका स्वागत सबकार किया साधू ने खुश होकर ब्राह्मन से कहा बीटा मैं तुम्हारे आधर सम्मान से बहुत खुश हुआ बोलो तुम्हें क्या चाहिए मैं तुम्हारी मुराद अवश्य पुरी करूंगा आलसी ब्राह्मन ये सुनकर बहुत खुश हुआ और वो तुरंत बोला हे महत्मा मैं चाहता हूँ कोई ऐसा एक आदमी जो मेरे सारी के सारी कामों को पूरा करे और साधू मान गए ऐसा ही होगा लेकिन याद रखना तुम्हारे पास इतना काम होना चाहिए कि तुम उसे व्यस्त रख सको ब्राह्मन मान गया और तभी एक बड़ा सा राच्छस ब्राह्मन के सामने आ गया माले मैं क्या करूं ब्राह्मन सोचने लगा मुझे अभी काम चाहिए अगर काम नहीं दोगे तो मैं तुम्हें खा जाऊंगा अब ब्राह्मन सोच में पड़ गया और राक्छस से कहा जाओ खेत में पानी डालो राक्छस तुरंत गायब हो गया लेकिन याद रखना तुम्हारे पास इतना काम होना चाहिए कि वो व्यस्त रहे ब्राह्मन शांती से नीचे बैठ गया और अपनी पत्नी से एक ग्लस पानी लाने को कहा लेकिन पानी पीने से पहले ही राक्छस वापस आ गया हो गया अब और क्या करूं घबराकर ब्राह्मन के हाथ से पानी का ग्लास छूट कर गिर गया पूरा हो गया हां मारे ठीक है अब तुम्हारा आम करो अब बचा हुआ काम हम लोग कल पूरा करेंगे नहीं मारे मुझे काम चाहिए अभी अगर मैं काम नहीं करूंगा तो तुम्हें खा जाऊंगा तब ब्राह्मन कुछ घबराया और सोचा और उस राक्छस से बोला तो फिर क्यों नहीं तुम खेज जोत लेते हो इसके लिए तुम्हें पूरी रात लग जाएगी कल फिर मैं तुम्हें धेर सारे काम दे दूँगा राक्छस मान गया और चला गया फिर ब्राह्मन मन ही मन अपने उपर खुशो कर भोजन करने बैठ गया देखो भाग्यवान अब मेरे सारे काम आसानी से पूरे हो जाएंगे और अब मुझे कुछ भी नहीं करना पड़ेगा ये सुनकर ब्राह्मन की पत्नी थोड़ा मुश्कुराई अभी ब्राह्मन अपना पहला निवाला खाया ही था कि राक्छस वापस आ गया मानि हो गया सार अब ब्राह्मन डर गया, वो सोच में पड़ गया कि क्या उसके पास इतना काम है देने के लिए, ये सब देखकर उसकी पत्नी बोली सुनिये, क्या मैं उसे कुछ काम दे सकती हूँ? तुम? हाँ, ठीक है, लेकिन तुम क्या काम करवाओगी इससे? चिंता मत कीजिए, मैं उसे बता दूँगी मुझे काम चाहिए, मुझे काम चाहिए ठीक है, बाहर जाओ, और तुम हमारे कुटे मोती की पूछ सीधी कर दो राक्षस तुरंत मान गया, और बाहर चला गया देखो आलस किपना खतरनाग हो सकता है पहले तुम अपने ही काम से मुझ मोड़ते थे अब राक्षस तुमारी मदद कर रहा है और तुम काम नहीं दोगे तो वो कहता है कि तुम्हें खा जाएगा क्या चाते हो? तुम ठीक कहती हो, मुझे बहुँद दर लग रहा है मोटी की पूँच सीधी करने के बाद हम उसे और क्या काम देंगे? ब्राह्मन की पत्नी हसने लगी तुम बिल्कुल चिंता मत करो, मैंने ही उस राक्षस को काम दिया है वो राक्षस कुछ भी कर ले, मोटी की पूँच कभी भी सीधी नहीं कर पाएगा सच में, राक्षस ये मुश्किल काम पूरा नहीं कर पाया मोटी का पूँच वो जब खींसता था, तो सीधा हो जाता था लेकिन जब छोड़ता था, तो वो फिर मुण जाता था बोजन के बाद थोड़ा अराम क्यों नहीं कर लेते वादा करो कल से तुम रोज में न करोगे मैं वादा करता हूँ इस तरह राक्षास को मुश्किल काम करते हुए छोड़ कर ब्राह्मन और उसकी पत्नी सोने चले गए दूसरे दिन जब ब्राह्मन खेद जाने के लिए निकल रहा था उस समय भी राक्षास मोती का पूच सिधा करने की कोशिश में लगा था क्या कर रहे हो राक्षास? जल्दी खत्म करूगा माले! जल्दी ये काम खत्म करो! मेरे पास तुम्हारे लिए धेर सारे काम बाकी है! हाँ माले! अच्छा मैं चलता हूँ! ये सब कहकर ब्राह्मन खेद जाने के लिए निकल गया! इसके बाद ब्राह्मन ने कभी आलस नहीं किया! शिक्षा ये है कि खुद की मदद ही सबसे अच्छी मदद होती है!